Hello students, welcome back with my another video. My name is Amir and I'm from A one Coaching. तो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर फोर इकोनॉमिक्स का टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स पढ़ रहे थे, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने कैपिटलिस्टिक और साथ ही साथ सोशलिस्टिक इकोनॉमी के बारे में देख लिया था, जिसमें हम लोगों ने फीचर्स, मेरिट्स, डीमेरिट्स देखे थे दोनों के, और उम्मीद करता हूँ वहां तक आप लोगों को समझ में आ गया था। अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है जो पहली बार इस वीडियो को देख रहा हो, उसको मैं बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में पार्ट वन और पार्ट टू अपलोडेड है, पहले जाके उसको देखो फिर इसको देखो, तो आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ पाएगा। अदरवाइज ऐसे कोई बच्चे जो स्टार्टिंग से कॉमर्स या इकोनॉमिक्स और अकाउंट्स पढ़ना चाहते हैं क्लास इलेवेंथ के, वो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है, तो आप जाके देख सकते हो। अकाउंट्स, कॉमर्स, इकोनॉमिक्स तीनों सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ सकते हो। स्पेशली आईसीएसई और आईएससी वालों के लिए चैनल है, जितने भी ऐसे बच्चे जो पढ़ना चाहते हैं तो वो आराम से आके यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि आज की वीडियो में हमें क्या देखना है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम लोग बच्चों बात करेंगे मिक्स इकोनॉमी के बारे में और चैप्टर को आज कंप्लीट करेंगे। देखो, हम लोगों ने सोशलिस्टिक इकोनॉमी देखा, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी देखा। कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में क्या होता था, जहां पर गवर्नमेंट कोई इंटरफेयर नहीं होता है, पूरी तरह से आप फ्री हो, जैसा चाहो वैसे बिजनेस करो, कोई रोक टोक नहीं थी। जहां पर सारे लोग अपना पैसा खुद से लगाते हैं, प्राइवेट पीपल खाली लोग होते हैं। उसके बाद सोशलिस्टिक देखा था। सोशलिस्टिक में क्या था, जहां पर सब कुछ गवर्नमेंट के अंडर में होता है, गवर्नमेंट के अंडर में सब लोग काम करते हैं, वो सोशलिस्टिक इकोनॉमी थी, पैसा वगैरह सब कुछ गवर्नमेंट लगाती है। थर्ड है मिक्स इकोनॉमी, ऐसी इकोनॉमी जहां पर कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी और आपकी सोशलिस्टिक इकोनॉमी, कैपिटलिज्म और सोशलिज्म दोनों का मिक्सचर जहां पर होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्स इकोनॉमी। ऐसी इकोनॉमी जहां पर जो है प्राइवेट सेक्टर वाले और पब्लिक सेक्टर वाले दोनों साथ में काम करते हैं, मतलब दोनों लोग काम करते हैं जिस इकोनॉमी में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्स इकोनॉमी। कैपिटलिस्टिक में क्या था, टोटली प्राइवेट पीपल थे, और ये सोशलिस्टिक में क्या था, जहां पर पब्लिक सेक्टर था, जहां पर गवर्नमेंट देखता था। अभी मिक्स में क्या है, कुछ सेक्टर ऐसे जो प्राइवेट देखता है, कुछ सेक्टर ऐसे जहां पर पब्लिक देखता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्स इकोनॉमी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मिक्स इकोनॉमी बोलते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं क्या लिखा है, समझ में इतना आ गया होगा, इसके डेफिनेशन के साथ देख लेते हैं। Mix economy is an economy, mix economy के एक ऐसी इकोनॉमी है which combines the elements, which combine the element, combine समझते हो ना, साथ में both the capitalist and the socialist economies, मतलब कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट इकोनॉमीज के जितने भी फीचर्स वगैरह हैं इसमें कंबाइंड होते हैं, कुछ कैपिटलिस्ट होते हैं, कुछ सोशलिस्ट होते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी। क्लियर हो गया, समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो अब इसके फीचर, मिक्स इकोनॉमी में होता क्या है, मतलब किस तरह की कंट्री है, तो आपको मैं बता दूं इंडिया जो आता आपका है वो किसमें आता है, मिक्स इकोनॉमी में ही आता है। पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, है ना, श्रीलंका हो गया, है ना, ये सब किसमें आता है, आपके मिक्स इकोनॉमी में आता है। पहले इंडिया को सोशलिस्टिक इकोनॉमी में जाना जाता था, बट बाद में कुछ लोगों ने क्रिटिसाइज किया और बोला कि भाई इंडिया में तो प्राइवेट और दो मतलब सब कुछ गवर्नमेंट के अंडर में रहना चाहिए ना। अभी एक चैप्टर पढ़ोगे आप लोग चैप्टर नंबर सिक्स में, जिसमें चीजें चेंज कर दी गई। पहले सब कुछ गवर्नमेंट के हाथ में था, तो कौन सी इकोनॉमी चलती थी वहां पर, सोशलिस्टिक, बट बाद में धीरे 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 प्राइवेट सेक्टर के हाथ में भी कुछ चीजें दी गई, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिक्स इकोनॉमी। इंडिया इकोनॉमी कैसी है, मिक्स, मतलब यहाँ पर प्राइवेट और पब्लिक, मतलब प्राइवेट पीपल्स और गवर्नमेंट दोनों साथ में काम करते हैं, साथ मतलब साथ कुछ चीजों में साथ में मतलब साथ में करते हैं, या फिर दोनों अपना अपना अलग कुछ सेक्टर गवर्नमेंट देखता है, कुछ सेक्टर प्राइवेट देखते हैं। जैसे बैंक हो गया, अब बैंक देखो एस बी आई है, गवर्नमेंट देखती है, उससे प्राइवेट बैंक भी है, तो मतलब ऐसे बहुत से सेक्टर है जहां पर पब्लिक और प्राइवेट दोनों करते हैं। बस प्राइवेट वालों का मोटिव होता है ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाना, बट पब्लिक जो है गवर्नमेंट जो इसमें क्यों इंटरफेयर करती है, गवर्नमेंट इसलिए इंटरफेयर करती है क्योंकि ज्यादा से ज्यादा वो प्रॉफिट नहीं कमाने पाए, मतलब लोगों का वेलफेयर भी हो सके, खाली है ना, ये नहीं कि खाली पैसे के पैसे में चलते चलते गवर्नमेंट मतलब जो पब्लिक है उसका नुकसान हो रहा है। तो गवर्नमेंट क्या चाहती है, वेलफेयर करना चाहती है, इसलिए गवर्नमेंट भी इसमें पार्टिसिपेट करती है ताकि लोगों का वेलफेयर हो सके, ठीक है। तो अब इसे कुछ फीचर्स है उसको देख लेते हैं और अच्छे से समझते हैं, ठीक है। अगर पूछ ले इंडिया पाकिस्तान ये सब किसकी एग्जांपल है, तो मिक्स इकोनॉमी का है, ठीक है। अब देखो फीचर्स क्या क्या है। नंबर वन पर coexistence of public and private sector. Coexistence of public private sector मतलब इसमें दोनों लोग काम करते हैं, पब्लिक भी काम करती है मतलब गवर्नमेंट भी है और प्राइवेट सेक्टर भी है। प्राइवेट सेक्टर किस लिए, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए, बट पब्लिक किस लिए है, वेलफेयर के पर्पज से। ऐसे बहुत से सामान होते हैं, बहुत से सेक्टर हैं जहां पर वो प्राइवेट सेक्टर देती है। स्टील के हो गए, है ना, स्टील का हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, है ना, इंडस्ट्रियल सेक्टर हो गया, ये सब सेक्टर कौन है, प्राइवेट देखती है। पब्लिक पब्लिक ऐसी जगह पर देखती है जहां पर प्राइवेट तो है, जैसे रिलायंस की इलेक्ट्रिसिटी आती है तो प्राइवेट हो गई, लेकिन अब हर गरीब आदमी या एक मिडिल क्लास पर्सन रिलायंस की इलेक्ट्रिसिटी नहीं ले सकता है, रिलायंस से तो लाइट ले नहीं सकता है, तो इसलिए वो क्या करते हैं, गवर्नमेंट की खुद की भी है ताकि सस्ता पड़े आपको, छह पर छह रुपए पर यूनिट, सात रुपए पर यूनिट। गवर्नमेंट ऐसी बहुत सी चीजें, जैसे रेलवे हो गया, अब रेलवे प्राइवेट के हाथ में पूरी तरह से दे दिया जाए तो उसके टिकट क्या हो जाएंगे, महंगे हो जाएंगे, आम आदमी अब ट्रेन से भी नहीं जा पाएगा, लोग फ्लाइट से नहीं जा पाते ना, बहुत से लोग जितने अमीर नहीं है, तो अब वो जो है क्या करेगा, ट्रेन से भी नहीं जा पाएगा। इसलिए गवर्नमेंट ने बहुत सी चीजें अपने सेक्टर में रखी है, और किस पर्पज से, वेलफेयर के पर्पज से। उनका मेन मोटिव है वेलफेयर करना, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर ने ज्यादा से ज्यादा पैसा तो कमा ही रहे, इसलिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट भी हो जाए और लोगों का वेलफेयर भी होता रहे, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो ऐसा सेक्टर, पहला feature coexistence of public private sector, मतलब यहाँ पर पब्लिक और प्राइवेट दोनों लोग एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। Number two, सॉरी, मेरी तबीयत दो दिन से एक्चुअली ठीक नहीं है, इसलिए वीडियो नहीं आ पा रही थी आप लोगों की। बट आप लोगों का पेपर है, बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे थे, इसलिए मैं बना रहा हूँ, आप लोग अच्छे से पढ़ो बस, ठीक है। तो देखो number two, coexistence of capitalist and socialist feature. ये बोल रहा है कि इसमें कुछ फीचर ऐसे हैं मिक्स इकोनॉमी में जो कि कैपिटलिस्ट में भी है और सोशलिस्ट में भी है। समझ में आई बात? जैसे कैपिटलिस्ट में प्राइस वो था ना आपका प्राइस मैकेनिज्म, तो वो मिक्स में भी आता है, ठीक है। और सोशलिस्ट में क्या था, गवर्नमेंट का रेगुलेशन, गवर्नमेंट की कंट्रोल होता है, तो गवर्नमेंट का कंट्रोल इसमें भी होता है। तो मतलब कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो हम लोगों ने भी कैपिटलिज्म में और सोशलिज्म में पढ़ा था, तो जो फीचर उसमें थे वो इसमें भी आते हैं। कुछ फीचर इसमें आते हैं, कुछ फीचर इसमें आते हैं, जो कि एग्जिस्ट करते हैं इसमें। बस वही बताने की कोशिश कर रहे हैं। थर्ड पॉइंट क्या है, इकोनॉमिक प्लानिंग। इकोनॉमिक प्लानिंग होती है इसमें। इकोनॉमिक प्लानिंग का मतलब क्या है कि ये लोग देखते हैं कि भाई इकोनॉमिक प्लानिंग जो गवर्नमेंट होती है वो सारी चीजें देखती है, कहाँ पर किस रिसोर्सेज को एलोकेट करना है, कहाँ पर किस रिसोर्सेज को लगाना है। कोई ऐसा सेक्टर तो नहीं जहाँ प्राइवेट सेक्टर ज्यादा पैसा ले रहा है, टाइम टू टाइम चेक करते रहते हैं और हर चीज प्लानिंग के साथ करते हैं ताकि जो भी रिसोर्सेस है वो अच्छे से क्या हो पाए, यूटिलाइज हो पाए, ठीक। नंबर फोर्थ पॉइंट है हमारा regulation and control of the private sector. मतलब regulation and control of the private sector, जो भी प्राइवेट सेक्टर होते हैं उस पर गवर्नमेंट का पूरी तरह से कंट्रोल होता है। मतलब ये नहीं कि प्राइवेट सेक्टर वाले काम कर रहे हैं काम कर रहे हैं अलाउ है कि जो चाहे आप वो बिजनेस कर सकते हैं, किसी तरह का यहाँ पर मना नहीं है, बट गवर्नमेंट देखती रहती है, उनका पूरा कंट्रोल है। कोई ऐसी चीज तो नहीं है जहां पर आप ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाने के चक्कर में लगे हुए हो, वो पब्लिक का एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हो, है ना। तो गवर्नमेंट इस पे नजर रखती है, गवर्नमेंट का फुल कंट्रोल है। अगर गवर्नमेंट को लगेगा तो गवर्नमेंट उसका लाइसेंस क्या कर देगी, कैंसिल कर देगी। गवर्नमेंट पूरी तरह से नजर रखती है प्राइवेट सेक्टर पर, गवर्नमेंट का फुली कंट्रोल होता है किस पर, प्राइवेट सेक्टर पर, ठीक है। Number fifth, promotion of social welfare. इसमें क्या है fifth point, promotion of social welfare, मतलब गवर्नमेंट जो है इसमें सोशल वेलफेयर करती है। सोशल वेलफेयर मतलब जैसे एजुकेशन सेक्टर है, गवर्नमेंट के देखो स्कूल वगैरह भी है, हॉस्पिटल भी है, और ऐसे बहुत से बैकवर्ड एरिया थे जहां पर लोग पीछे चल रहे हैं, है ना। तो बहुत से जैसे मुंबई है, कितना डेवलप कंट्री सिटी है, अब वहीं पर देखो आप यूपी में देखो कानपुर है, प्रयागराज, ये सब क्या इतने डेवलप नहीं है। तो हर जगह वो बराबर से इक्वलिटी लाने की कोशिश करती है, जो बैकवर्ड एरिया है उसको बराबर करने की कोशिश करती है, जिनके पास अनएम्प्लॉयमेंट नहीं उनको एम्प्लॉयमेंट देने की कोशिश करती है, मतलब प्रमोशन करना चाहती है सोशल वेलफेयर का हर तरीके से। Number six, price mechanism. Price mechanism का मतलब होता है ना, प्राइस मैकेनिज्म एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर मार्केट की सिचुएशन को देखकर जो मार्केट का प्राइस होता है वो अपने आप डिसाइड होता है। मतलब एक ऐसी सिचुएशन जहां पर डिमांड ज्यादा होगी तो प्राइस ज्यादा हो जाएगा, जब डिमांड कम होगी तो प्राइस कम हो जाएगा। जैसे सैनिटाइजर था, कोरोना था, तो कोरोना के टाइम में मास्क और सैनिटाइजर की डिमांड बढ़ गई थी। जब अभी कम हो गया, कोरोना खत्म हो गया, तो अब उसकी डिमांड एकदम ना के बराबर होगी, बहुत कम होगी, तो प्राइस भी कम हो गया। तो प्राइस मैकेनिज्म क्या होता है, एक ऐसी सिचुएशन जहां पर प्राइस अपने आप क्या होता है, सेट हो जाता है। एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर अपने आप ही प्राइस डिसाइड हो जाता है।
तो प्राइस मैकेनिज्म में क्या होता है कि जो प्राइवेट सेक्टर वाले हैं तो वो प्राइस अपने से ही सेट करते हैं, बट बट कुछ ऐसे पार्ट है, कुछ ऐसी जगह है जहां पर गवर्नमेंट अपने खुद से प्राइस सेट करती है, प्राइवेट सेक्टर वालों को अलाउ नहीं करती है। जैसे रेलवेज हो गया, जैसे गैस की हो गया, गैस का सिलेंडर समझते हो ना, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, तो ये सब चीजों पर गवर्नमेंट प्राइस सेट कर देती है कि इस पर प्राइवेट वाले इतना ज्यादा पैसा नहीं कमा सकते हैं, समझ में आ रही है, उस पर सेट कर देती है। बट नॉर्मली से मोबाइल हो गया, जैसे आप मोबाइल चला रहे हो, है ना, वीवो का मोबाइल है किसी के पास, किसी के पास ओप्पो का है, एम आई का है, एप्पल का है, तो उस पर गवर्नमेंट कोई ये नहीं है कि आप भाई कितने का बेचोगे, इस पर सेट नहीं करती भाई, ये तो नॉर्मल पब्लिक को खरीदना है, तो जो भी बनाने वाला वो अपने हिसाब से प्राइस सेट करता है कि हमें कितने का बेचना है। बट ऐसी चीजें जो नेसेसिटीज की चीजें हैं, जो जरूरत की चीजें, उस पर गवर्नमेंट क्या करती है, प्राइस सेट करती है, ठीक है। तो ये हो गया आपके छह फीचर्स हो गए। अब चलो मेरिट्स की तरफ चलते हैं, मेरिट्स क्या क्या होती है। नंबर वन पर है प्रॉपर एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज। जो रिसोर्सेस होते हैं लिमिटेड होते हैं, तो उसका प्रॉपर एलोकेशन हो जाता है। क्यों? क्योंकि भाई देखो कुछ सेक्टर प्राइवेट है, कुछ पब्लिक है, तो जितने भी रिसोर्सेस है वो बराबर में हिसाब से बढ़ जाते हैं और वो उसको प्रॉपर तरीके से क्या करते हैं, उसका यूज कर देते हैं। तो यहाँ पर प्रॉपर एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, जो रिसोर्सेज है वो प्रॉपर तरीके से एलोकेट किया जाता है, एलोकेट बांटा जाता है। Number two, economic stability. यहाँ पर क्या रहता है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बनी रहती है। क्या रहता है बच्चों, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बनी रहती है। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी मतलब कभी कभी मैंने बताया था ना उसमें कैपिटलिज्म में कि आप क्या करते हो, ज्यादा प्रोडक्शन कर देते हो। सब मान लो उस टाइम जो है डाउन पीरियड आ गया, बिजनेस में जो है मतलब डिमांड है ही नहीं, प्रोडक्ट बिक ही नहीं रहा है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, हर चीज को एनालाइज करती रहती है। अगर गवर्नमेंट को लगता है कि भाई आपका डाउन पीरियड आने वाला है, ठीक है, आप नीचे की तरफ जा रहे हो, हाँ, तो अगर डिप्रेशन की तरफ जा रहे हो, तो ऐसा ना हो, इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, पहले से उस चीजों को एनालाइज करती रहती है और वो ध्यान देती है कि ओवर प्रोडक्शन ना होने पाए या फिर लो प्रोडक्शन ना होने पाए, मतलब ना ज्यादा होने पाए ना कम होने पाए, हर चीज को रखती है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। जिससे हमारी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बनी रहती है, इकोनॉमी हमारी कम ज्यादा नहीं हो पाती है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट क्या कर रही है, हर चीज को रेगुलेट कर रही है, देख रही है, अच्छा यहाँ पर चीजें जो है खराब होने वाली है तो उसको उसी हिसाब से वो मेजर कर लेती है, उसी हिसाब से वो एडजस्ट कर लेती है, ठीक। Number third, rapid economic development. Rapid के मतलब समझते हो, तेजी से इकोनॉमिक का डेवलपमेंट होना। तो गवर्नमेंट ये करती है, यहाँ पर बहुत तेजी से डेवलप कर रही है। क्यों? क्योंकि कुछ सेक्टर ऐसे हैं, कुछ जगह ऐसी है जो प्राइवेट वाले देख ले रहे हैं, कुछ जगह ऐसी है जहां पर पब्लिक वाले देख ले रहे हैं। तो अब इससे क्या हो रहा है, पब्लिक मतलब में मान लो गवर्नमेंट आपके रोड हो गए, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गए, ये सब ब्रिज हो गए, सब बनवाने में काम कर रही है। प्राइवेट में क्या है, जो भी आपके इंडस्ट्रियल सेक्टर वगैरह है, है ना, वहां पर प्राइवेट काम कर रहे हैं। तो दोनों सेक्टर हो रहा है, जिससे हमारा रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, हम लोग तेजी से डेवलपिंग से डेवलप की ओर जा रहे हैं। Number four, check on concentration of economic power. Check मतलब चेक करना, कंसंट्रेशन ऑफ इकोनॉमिक पावर मतलब देखो गवर्नमेंट क्या करती है, टाइम टू टाइम चेक करती रहती है कि कंसंट्रेशन इकोनॉमिक पावर, जो भी इकोनॉमिक पावर है वो किसके हाथ में, पूरी तरह से गवर्नमेंट के हाथ में। किसके हाथ में बच्चों? गवर्नमेंट के हाथ में। गवर्नमेंट के हाथ का मतलब क्या है, जैसे मान लो कुछ लोग प्राइवेट पीपल्स हैं, जैसे आपके मुकेश अंबानी जी हो गए, टाटा बिरला, ये सब है ना, अमीर अमीर लोग हैं, तो ये रिच हैं बट बहुत ज्यादा रिच ना हो जाए, मतलब सुपर रिच तो है लेकिन बहुत ज्यादा ये ना हो कि इनके हाथ में सुपर पावर आ जाए, ऐसा नहीं है। अगर गवर्नमेंट को उनको रोकना होगा तो किसी ना किसी तरीके से वो इनको रोक देगी, लाइसेंस के जरिए से या कोई भी ना कोई कागज के जरिए से, किसी ना किसी तरह से गवर्नमेंट को रोक देगी। तो पूरी जो इकोनॉमिक पावर है, सुपर पावर है, वो किसके हाथ में होती है? वो गवर्नमेंट के हाथ में होती है, ना कि प्राइवेट पीपल्स के हाथ में होती है। वो टाइम टू टाइम चीजें देखती रहती है कि कहीं पर कुछ चीजें गड़बड़ हो तो वो उस चीजों को चेक करती है, और इकोनॉमिक पावर होती है किसके हाथ में? गवर्नमेंट के हाथ में होती है। Number fifth, economic and political freedom, इसकी मेरिट्स सब, ठीक है। इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल फ्रीडम, इसमें क्या है, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल फ्रीडम होती है, मतलब कंज्यूमर जो भी खरीदना चाहता है व्हाटएवर वो क्या कर सकता है, खरीद सकता है। Otherwise political freedom, political freedom का मतलब यहाँ यह है कि आप जैसे चाहो जो चाहो बना सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है, पॉलिटिकल फ्रीडम है। और इकोनॉमिक है, जो चाहो आप खरीद सकते हो, जो चाहो बना सकते हो, ऐसा कोई रोक टोक नहीं होती है। समझ में आई बात? ये इसकी मेरिट्स होती है। अब डीमेरिट्स तरफ चलते हैं और चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। डीमेरिट्स में नंबर वन पर conflict between the two sector. अब देखो यहाँ पर दो सेक्टर काम कर रहे हैं, जब एक म्यान में दो तलवार आएगी तो भाई लड़ाई तो होगी, है ना। तो दो लोग हैं, conflict between the two sectors, तो होता क्या है, दो सेक्टर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है। कॉन्फ्लिक्ट का मतलब समझते हो ना, आपस में मतलब लड़ाई झगड़ा, लड़ाई झगड़ा तो नहीं, आ, मतलब शिकायतें पैदा हो जाना, है ना। तो कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है कि इसमें दो सेक्टर, दो सेक्टर कौन है, प्राइवेट पब्लिक। मतलब शिकायत क्या हो जाएगी, गवर्नमेंट से क्या शिकायत करोगे, मतलब दोनों के बीच में कंपटीशन हो जाता है। वो चाहता है कि हम उससे आगे निकल जाएं, वो चाहता है कि हम उससे आगे निकल जाएं। प्राइवेट सेक्टर वाला एस बी आई सोच रहा है हम आगे ज्यादा करें, और पब्लिक वाला और प्राइवेट वाला सोच रहा है आई सी आई बैंक हम उससे आगे निकल जाए, तो दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, ठीक है। ये एक डेमिनेट्स होगी इसकी। शॉर्ट लिव नेचर, ये कैसे नेचर की होती है, शॉर्ट लिव नेचर होती है। मिक्स इकोनॉमी बहुत टाइम तक नहीं चल सकती है। क्यों? क्योंकि देखो एक जगह पर प्राइवेट वाले भी काम कर रहे हैं, पब्लिक वाले भी काम कर रहे हैं, तो दोनों एक दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं। डोमिनेट समझते हो, मतलब डोमिनेट मतलब एक तरह से उससे आगे निकलने की कोशिश करते हैं। तो अगर प्राइवेट वाला आगे निकल जाएगा तो धीरे धीरे कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी हो जाएगा, पब्लिक वाला भाई डाउन हो जाएगा। लेकिन अगर पब्लिक वाला आगे निकल जाएगा तो वहां पर क्या हो जाएगा, सोशलिस्टिक इकोनॉमी हो जाएगी, वो प्राइवेट वाला डाउन हो जाएगा। तो ये दोनों चीजें होगी थी शॉर्ट लिव नेचर की, हमेशा नहीं चलेगी। जब कोई भी एक आगे निकलेगा तो अपने आप वो मिक्स इकोनॉमी क्या बन जाएगी, या तो सोशलिस्टिक बन जाएगा या तो कैपिटलिस्टिक बन जाएगा। अगर प्राइवेट वाले आगे निकला तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी हो जाएगी। और पब्लिक आगे वाला आगे निकला तो क्या हो जाएगा, वहां पर पब्लिक वाला आगे निकल जाएगा तो क्या हो जाएगा, सोशलिस्टिक इकोनॉमी हो जाएगी। क्लियर है? चलो इनएफिशिएंट ऑपरेशन का मतलब यहाँ पर क्या बच्चों, इनएफिशिएंट मतलब इनएफिशिएंट ऑपरेशन का मतलब है कि देखो इसमें बहुत से रूल्स एंड रेगुलेशन है, गवर्नमेंट ने बहुत से रूल्स एंड रेगुलेशन भी लगा रखे हैं, तो उसकी वजह से जो प्राइवेट सेक्टर है भाई वो तो सही से काम नहीं कर पाता है भाई। क्यों? क्योंकि वहां पर तो गवर्नमेंट ने रेगुलेशन लगा रखे हैं। और पब्लिक सेक्टर में क्या है भाई, गवर्नमेंट में तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो करप्ट होते हैं, सही से काम नहीं करना चाहते, बहुत से ऐसे रीजन है गवर्नमेंट में जहां पर काम सही से नहीं हो पाते हैं, तो जिसकी वजह से इनएफिशिएंट ऑपरेशन, जो काम कर रहे हो वो सही तरीके से नहीं हो पाता है, एफिशिएंट तरीके से वो वर्क नहीं हो पाता है, इनएफिशिएंट तरीके से होता है। क्योंकि प्राइवेट सेक्टर तो मजबूर है भाई, उस पर रेगुलेशन है, और गवर्नमेंट सेक्टर में भाई गवर्नमेंट कर तो नहीं, बट ऐसे बहुत से लोग हैं जो सही से काम नहीं करना चाहते हैं, करप्शन इतना ज्यादा है कि लोग आगे बढ़ ही नहीं पाते। तो ये इसकी क्या डिमेरिट्स है। Number four, poor performance of the public sector. Poor performance of the public sector का मतलब क्या है? पब्लिक मतलब गवर्नमेंट, यहाँ पर पुअर परफॉर्मेंस है पब्लिक सेक्टर का। आप शुरुआत से लेके आखिरी तक देखोगे तो आपको नजर आएगा कि गवर्नमेंट सेक्टर का जहां भी है पुअर परफॉर्मेंस है। क्यों? आप पहले जानते होंगे उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले हर जगह गवर्नमेंट सेक्टर था, मतलब हर सेक्टर, इंडस्ट्री का हो, एग्रीकल्चर हो, हर जगह गवर्नमेंट डोमिनेट करता था, सोशलिस्ट इकोनॉमिक जैसा था, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया, प्राइवेट हो गया। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को लगा कि गवर्नमेंट उस तरह से काम नहीं कर पाए थे, हमारी इकोनॉमी डेवलप नहीं कर रही थी। अभी देखो धीरे धीरे रेलवे वगैरह भी क्या हो रहा है, प्राइवेट हो रहा है, बहुत सी ट्रेनें प्राइवेट चलने लगी हैं। तो वो क्या है, प्राइवेट वाले भाई पैसा लगा तो अच्छे से काम करते हैं, बट पब्लिक में क्या है, ऐसी ऐसे ऐसे करप्शन है, इसकी वजह से उतने अच्छे तरीके से वर्क नहीं हो पाता है ना। तो poor performance of the public sector, public sector क्या रहता है, बहुत पुअर परफॉर्मेंस था, इस वजह से भी इसकी क्या डिमेरिट्स है। Number fifth, excessive regulation. Excessive regulation का मतलब क्या होता है, रेगुलेशन जरूरत से ज्यादा होना। <coughs> सॉरी, गवर्नमेंट ने प्राइवेट वाले इतने आगे ना निकल पाए, तो इसलिए पब्लिक सेक्टर यानी कि गवर्नमेंट ने प्राइवेट सेक्टर में इतने रूल्स एंड रेगुलेशन लगा रखे हैं कि आपको ये लाइसेंस चाहिए, आपको ऐसी फॉर्मेलिटीज करनी पड़ेगी, जिसकी वजह से ये भी एक डिमेरिट्स है और प्राइवेट सेक्टर वाले उतनी अच्छे तरीके से काम नहीं कर पा रहे हैं जितने जिस तरह से वो कैपिटलिस्टिक में कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं भाई पब्लिक सेक्टर से इतना आगे नहीं जाने पाए, वो कंट्रोल रखने के चक्कर में क्या हो जाता है, और उस तरह से इकोनॉमी डेवलप नहीं हो पाती है। ये इसकी एक डिमेरिट्स थी। यहाँ पर that's it, और कुछ है नहीं चैप्टर में। आपके बुक में कुछ तरह की और अदर टाइप्स इकोनॉमी दे रखा है, simple and complex, agriculture, industrial, ये सारी चीजें हैं, तो इस पर देख लेना, दो दो लाइन की डेफिनेशन है, इसमें से क्वेश्चन बनता नहीं, अगर बनेगा और किसी को डाउट है तो पूछना चाहे तो पूछ सकते हैं। और एक, एक चीज और दे रखा है, regional and global economic grouping, तो इसमें कुछ नहीं, खाली आप फुल फॉर्म देख लेना, S A A R C का फुल फॉर्म क्या होगा, <coughs> सॉरी South Asian Association for Regional Cooperation, यहाँ पर देख लेना ए एस ई एन का क्या है, Association of South East Asian Nation, ये सारी चीजें की फुल फॉर्म देख लेना। इसके बारे में अंदर तक मेरे ख्याल से उम्मीद तो नहीं है कि नहीं आएगा, ठीक है। अगर ये चैप्टर कंप्लीट है, अगर आप चाहते हो कि इस पर भी और डीप में आपको एक्सप्लेन कर दी जाए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना, मैं बता दूंगा, ठीक है। अदरवाइज ये चैप्टर कंप्लीट है। नेक्स्ट वीडियो हम लोग बात करेंगे solution to the basic economic problems under different economic system. ये चैप्टर नंबर फिफ्थ है, ये भी एक से दो दिन में कंप्लीट कराऊंगा और हो जाएगा, टेंशन मत लो, बस पढ़ते रहो अच्छे से, ठीक है। अगर इस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो। मिलेंगे अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.